हेलो दोस्तों, फिर से आप लोगों का Beauty Indu में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अमेजिंग सी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप अपने stretch marks को बहुत ही जल्दी से अपनी स्किन से बिल्कुल दूर कर पाएंगे। ये नुस्खा हंड्रेड परसेंट कारगर है stretch marks को दूर करने के लिए। आजकल दोस्तों बहुत ही कम लोग होंगे जो stretch marks से पीड़ित ना हो। हर किसी की बॉडी पर दोस्तों stretch marks मौजूद होता है। लड़कों को भी stretch marks होते हैं और महिलाओं को भी होते हैं। महिलाओं को ज़्यादातर प्रेगनेंसी के दौरान होते हैं। जब उनका पेट बढ़ता है तो उनकी जो बॉडी उसमें खिंचाव होता है, जिससे उनकी स्किन पे धारी धारी सी बनने लग जाती है और वो stretch marks का रूप ले लेती हैं। और लड़कों को दोस्तों जिम में कसरत के दौरान उनकी आर्म्स पर stretch marks होने लग जाते हैं। साथ ही साथ प्यूबर्टी के दौरान, किशोर अवस्था के दौरान भी आपकी जो बॉडी है वो ग्रो होती है और उस दौरान भी आपको stretch marks हो सकते हैं। तो दोस्तों stretch marks को दूर करने के लिए बहुत ही महंगे महंगे ट्रीटमेंट मार्केट में अवेलेबल है, जो कि हंड्रेड परसेंट गारंटी भी नहीं देते हैं कि उससे आपके जो stretch marks है वो हंड्रेड परसेंट चले जाएंगे। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ एक होम रेमेडी शेयर करूंगी, जिसके लिए नुस्खे जो है वो आपको आपके घर में ही मिल जाएंगे और सस्ते तरीके से और कारगर तरीके से आपके stretch marks दूर हो जाएंगे। तो इस नुस्खे को हम शुरू करते हैं। सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट हम इस नुस्खे में लेने वाले हैं वो है दोस्तों रोज वाटर। रोज वाटर यहाँ पर आपको जो है लेना होगा। इस तरीके से यहाँ पर आपको जो है रोज वाटर को ले लेना है, एक चम्मच करीब। और उसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यहाँ पर आपको लेना है वो है दोस्तों लेमन, यानी कि दोस्तों नींबू। नींबू को आपको यहाँ पर ले लेना है, इसको आधा कट कर लीजिए। और इस तरीके से मैंने नींबू को हाफ कट कर लिया है, जिसको अब हम जोड़ लेंगे यहाँ पर। पूरे एक नींबू का रस आपको यहाँ पर चाहिए और इसको निचोड़ लेने के बाद आप इसके बीज को ज़रूर निकाल दें ताकि आप नुस्खे को अच्छे से अप्लाई कर पाएँ। और ये दूसरा नींबू। Stretch marks को दूर करने के लिए चावल बहुत ही ज़्यादा कारगर रहते हैं, क्योंकि ये जो आपकी स्किन से डिहाइड्रेशन और डार्कनेस को दूर करने का काम करते हैं और साथ ही साथ आपकी जो स्किन stretch marks के कारण ढीली पड़ गई है उसको टाइट करते हैं और आपकी स्किन को फिर से पहले जैसा बनाने में ये कारगर रहते हैं। क्योंकि दोस्तों चावल के अंदर कुछ ऐसे न्यूट्रिशंस होते हैं जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, आपके stretch marks को दूर करने के लिए एक बहुत ही अच्छा उपाय होते हैं। तो यहाँ पर हम चावल का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन चावल को कैसे लेना है आपको, यहाँ पर आपको जो है चावल का पाउडर इस्तेमाल करना होगा, एक और ये दो चम्मच। और जो आखिरी चीज़ आपको इस नुस्खे में इस्तेमाल करनी है दोस्तों वो है हल्दी। यहाँ पर थोड़ी सी मात्रा में आपको जो है हल्दी को इस्तेमाल करना है।
और अब आपको इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है ताकि ये जो हमारा लेप है ये बनकर तैयार हो सके। और अब आपका जो ये लेप है ये अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है। हफ़्ते में सिर्फ़ तीन दिन भी आप इस पैक का इस्तेमाल कर लेंगे तो आपको जो है बहुत ही अच्छे से रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। आपको इसका इस्तेमाल हर हफ़्ते करना है, यूँ नहीं कि एक हफ़्ते आपने इस्तेमाल करा और फिर अगले हफ़्ते छोड़ दिया। इस तरीके से ये रेमेडी आप पे वर्क नहीं करेगी। और इसको जो है आपको इस तरीके से लेना है और इस तरीके से मसाज करनी है अपनी स्किन पे, जहाँ पर भी आपको stretch marks है। दस मिनट तक आप मसाज करें और सिर्फ़ आधे घंटे के लिए इसे इसी तरीके से अपनी स्किन पर लगे छोड़ दें और उसके बाद इसे ठंडे पानी से धो लें। इस तरीके से आपको इस नुस्खे का इस्तेमाल करना है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल Beauty Indu को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।